नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Infinix Hot twenty five G versus Tecno Spark eight P का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Hot twenty five G में सिक्स पॉइंट फाइव फाइव इंच जबकि Spark eight P में सिक्स पॉइंट फोर एट इंच की लेंथ मिलती है, जो कि Hot twenty five G से कम है। विड्थ की बात करें तो Hot twenty five G में थ्री पॉइंट ज़ीरो वन इंच जबकि Spark eight P में टू पॉइंट नाइन नाइन इंच की विड्थ मिलती है, जो कि सेम जैसी ही है। बात करें थिकनेस की तो दोनों फ़ोन में सेम ही ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Hot twenty five G में दो सौ चार ग्राम्स जबकि Spark eight P में एक सौ निन्यानवे ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही I P S L C D की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो Hot twenty five G में बीस दशमलव पाँच रेशियो नाइन जबकि Spark eight P में बीस रेशियो नाइन मिलता है। बात करें डिस्प्ले साइज़ की तो दोनों फ़ोन में सेम ही सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन दोनों फ़ोन में सेम ही ten eighty by two thousand four hundred eight मिलता है। Screen to body ratio Hot twenty five G में बयासी पॉइंट सेवन फाइव प्रतिशत जबकि Spark eight P में चौरासी पॉइंट वन टू प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी आई डेंसिटी की तो दोनों फ़ोन में सेम ही चार सौ पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मैन कैमरा की तो Hot twenty five G में वन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा देखने को मिलता है, और Spark eight P की बात करें तो इसमें थ्री कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा, डेप्थ कैमरा और आखिर में ए आई लेंस देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सात डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं।
जी पी यू की बात करें तो Hot twenty five G में Mali G fifty seven M C दो जबकि Spark eight P में Mali G fifty two M C दो मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Hot twenty five G में MediaTek Dimensity eight hundred ten M T छः आठ तीन तीन और Spark eight P में MediaTek Helio G eighty five मिलता है। बात करें रैम की तो दोनों फ़ोन में सेम ही चार गीगाबाइट रैम मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं वो दोनों फ़ोन में सेम ही चौंसठ गीगाबाइट स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Hot twenty five G में अप टू वन टेराबाइट जबकि Spark eight P में up to five hundred twelve gigabytes है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो Hot twenty five G में Android V twelve जबकि Spark eight P में Android V eleven देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में पाँच हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो Hot twenty five G में थ्री कलर्स जबकि Spark eight P में चार कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Hot twenty five G चार गीगाबाइट रैम चौंसठ गीगाबाइट स्टोरेज के साथ एक एक नौ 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 रुपीस में मिल जाता है। और बात करें Spark eight P की तो वो चार गीगाबाइट रैम चौंसठ गीगाबाइट स्टोरेज के साथ दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Infinix Hot twenty five G में पाँच फ़ायदे और आठ नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Tecno Spark eight P की तो उसमें सात फ़ायदे और आठ नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है, मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में Hot twenty five G आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy M thirty three five G है, दूसरा Tecno Spark eight C है, तीसरा Xiaomi Redmi Note eleven S है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Vivo T one forty four watt है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।